नमस्कार दोस्तों यूं तो हम कालपनिक दुनियास के मूविज देखके बहुत खूश होते हैं लेकिन कुछ ऐसे भी वास्तविक्ता हमारे सामने होती है जिसे सिप सुन पाते हैं देख नहीं सकते मैं आज कुछ ऐसे ही वास्तविक्ता पर आधरी टॉप टेन डॉक्यूमेंटरीज मुविस के बारे में बात करने वाला हूँ जिसे नेट जीवो और होट स्टार पर रिलिस की गई है तो दोस्तो अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आये तो वीडियो को लाइक करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले तो आईए हर बार की तरह कुछ अलग देखते है नमबर टेन पे हैं दोस्तो होस्टाइल प्लानेट एक जबरजस नेचर डोक्यूमेंटरीज मुवी है जिसमें प्राणियों की दुनिया का पूरा निचोट रख दिया है और ऐसी लाजवाब सिनोमेटे ग्राफिया आपको देखने को मिलेगी कि आप देखते ही रहे जाओगे प्राणियों की दुनिया को हम कैसे बरबात कर रहे है वो भी इसमें बहुत बारी किसे बताया गया है मेरे क्याल से ये डोक्यूमेंटरी आपको देखनी ही चाहिए नमबर नैन पे हैं दोस्तो लोकडाउन कोरोना की वज़े से हमारी सरकार ने पूरा देश को 23rd March 2020 को लोकडाउन कर दिया था उन दिनों हम तो हमारे घर में होगे लेकिन कई सारे लोग बेगर हो गए थे और इन विकट परिस्तिति में हमारे कोरोना वरियस हमारे डॉक्टर सुरक्षा करमी और कई सारे करमचारी कैसे काम कर रहे थे वो सभी बारी की से बताया गया है इन डॉक्यूमेंटरी में नमबर एट पे हैं दोस्तो दग ग्रेट इंडियन इलेक्शन विश्व का सबसे बड़ा लोक्तांतरिक इलेक्शन हमारे इंडिया में होता है और ये एक अजूबे से कम नहीं है ये किस तरह से काम करता है इन में काम करने वाले करमचारी कैसे ये काम करते है उस समय प्रजा और नेता का मूर क्या होता है ये सब आप इन डोक्यूमेंटिस में देख पाएगे नमबर सेवन पे है दोस्तो रेड एलट गंगा हिंडुस्तान की सबसे पवित्र नदी गंगा जिसकी हम पूजा करते है पर इस समय गंगा बहुत खत्रे में है वो कौन-कौन से रिजन है जिस वज़े से वो दूशित हो रही है ये जानने के लिए आपको पूरी डोक्यूमेंटिस देखनी होगी नमबर सिक्स पे है दोस्तो लॉस्ट रिजर एड माया किंग हमारे इतियास में माया किंग के खजाने के बारे में हमें बहुत सुना है लेकिन उनको सच साबित करने के लिए कुछ आर्केयोलोजिस्ट उन खजाने की शोध में निकल पड़ते है और बाद में उन तक वो कैसे पहुँच पाते है वो सब इन डॉक्यूमेंटरीज में आपको देखने को मिलेगा नंबर फाय पे हैं दोस्तों वर्ल्स वास्ट वेदर हमारी ये प्रूत्वी कितनी बदल रही है ये डॉक्यूमेंटरीज देखने के बाद आपको पता चलेगा हम मानवी अपने स्वार्थ के लिए उद्रती आपदा को नाश कर रहे है उसका कारण क्या हो सकता है ये सबी दिखाया गया है इन डॉक्यूमेंटरीज में ये डॉक्यूमेंटरीज आपको देखनी ही चाहिए नमबर पॉर पे दोस्तो एक स्पेडिक्शन एवरेस्ट एक खतरनाक एवरेस्ट जर्नी पर कुछ सैंटिस्ट का ग्रूप एक संसोदन के लिए जाता है हमारे चेंज हो रहे क्लाइमेट के बारे में जानकरी लेने के लिए कुछ ओपकरण वहाँ पे लगाने के लिए वो जाते है पर एवरेस्ट पर जाना कितना कठिन हो सकता है वो जानने के लिए आपको ये डॉक्यूमेंटरीज को देखना होगा नमबर त्री पे हैं दोस्तों इंसाइड इंडियन नवल अकेडमी मुई में तो हम कई बार नेवी को देख चुके है लेकिन ओरिजिनल नेवी में क्या होता है वहाँ पे सोलजर किस तरह से काम करते है नेवी का ससस्तर जहाज कैसा होता है और वहाँ पे सोलजर को कैसे ट्रेन किया जाता है ये सब बारी की से बताया गया है इन डॉक्यूमेंटरीज में नमबर टू पे हैं दोस्तों एक्स्ट्रिम फ्लाइट्स इंडियन एरफोर्स एरफोर्स जो हमारा देश की सबसे बड़ी ताकत है एरफोर्स के बारे में हम बहुत सुनते आये है लेकिन उनमें हमारे सोलजर किस तरह से और किन हालात में काम करके हमारे देश की सेवा कर रहे है ये जाने के लिए आपको ये पूरी डॉक्यूमेंटरीज मुवी देखनी होगा नमबर वन पे हैं दोस्तों B.S.F. इंडियास फर्स्ट लाइन डिपेंस हमारे देश के असली हिरोज हमारे सोलजर है वो लोग दिन राथ जाकते हैं इसी वज़े से हम सो पाते हैं ये डॉक्यूमेंटरीज मुवी B.S.F. यानि की बॉर्डर सिक्यूरिटी फोर्स पर आता रही थे कैसे वो हमारे देश की रक्षा कर रहे है कौन-कौन से डेंजर सिचुएशन में वो काम कर रहे है ये सभी पर बनी है ये कम्पलीट डॉक्यूमेंटरीज मुवी जिसे आपको बिल्कुल भी छोड़नी नहीं चाहिए आशा करता हूँ दोस्तो ये वीडियो आपको थोड़ी से भी पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और मुवीज और वेब सिरीज के बारे में ज्यादा जानकर के लिए मेरी टेलिग्राम चैनल को जोईन करो जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देई दी है तो अगली वीडियो के साथ फिर मिलेगे तब तक के लिए आप ये पूरी डोक्यूमेंटरिस मुवी को देख लीजिएगा